अगर आप scalping Trading करते हो या करना चाहते हो तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ रीजंस बताने वाला हूं कि क्यों आपको scalping Trading नहीं करनी चाहिए एंड उसके बावजूद भी अगर आप scalping Trading करना ही चाहते हो तो कुछ गाइडेंस, कुछ टिप्स मैं आपको देने वाला हूं। तो मेक श्योर करें कि इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आपको हर एक चीज़ मैं डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, तो आपका जो टाइम है यहाँ पर बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा, आपको कुछ ना कुछ लर्निंग ज़रूर मिलेगी। एंड दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ट्रेडिंग से रिलेटेड मैं सारा कंटेंट यहाँ पर शेयर करता रहता हूँ आप लोगों की लर्निंग के लिए। तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आए तो वीडियो को एंड में जाके लाइक ज़रूर कीजिएगा, ताकि इससे हमको मोटिवेशन मिलता है कि आप लोगों के लिए मैं और भी इस टाइप के वीडियोस बनाता रहूं। सो यार दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की करते हैं हम शुरुआत। सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि scalping Trading होता क्या है। बेसिकली वो लोग जो एक मिनट, तीन मिनट या पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर जाकर जो लोग ट्रेड करते हैं उनको ज़्यादातर स्कैल्पर बोला जाता है। वो लोग क्या करते हैं कि छोटे-छोटे टारगेट्स या छोटे-छोटे स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करते हैं और जो उनकी क्वांटिटी होती है वो हैवी क्वांटिटी में जाके ट्रेड करते हैं। तो बेसिकली उसे scalping कहा जाता है। I hope कि ये चीज़ आपको पता होगी। अब हम समझ लेते हैं कि किन लोगों को scalping Trading नहीं करनी चाहिए। अगर मार्केट में आप बिगिनर हो, स्पेशली options trading के अंदर scalping करना चाहते हो और options trading के अंदर आप बिल्कुल बिगिनर हो, तो गलती से भी आप scalping के चक्कर में मत पड़ना, क्योंकि वहां पर जो है आपके लॉस करने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है। उसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न क्या है, चलिए उसको भी हम समझ लेते हैं। देखो scalping Trading के अंदर होता क्या है कि आपके जो डिसीजन होते हैं वो बहुत आपको फास्ट लेने पड़ते हैं। अगर आप मार्केट में एक बिगिनर हो, आपके पास ज़्यादा एक्सपीरियंस या ज़्यादा नॉलेज नहीं है, ज़्यादा स्किल नहीं है, तो आप जो है मैक्सिमम टाइम आप जो है scalping के अंदर लॉस ही करने वाले हो, क्योंकि आप कुछ छोटी-छोटी गलतियां करोगे जिसकी वजह से आपको जो है मार्केट में लॉस होगा और आप बहुत जल्दी अपना कैपिटल जो है ज़ीरो कर दोगे। उसके पीछे का रीज़न सबसे बड़ा क्या है, आप जो है क्वांटिटी ज़्यादा लेने वाले हो scalping में, और मैक्सिमम टाइम क्या होगा कि आप जब भी स्टॉप लॉस होगा वहाँ पर अगर आप सिस्टम में स्टॉप लॉस नहीं डालोगे तो फिर क्या होगा, वो लॉस आपका अचानक से बड़ा हो जाएगा। फिर जब लॉस अचानक से अगर आपका बड़ा लॉस हो गया किसी भी एक ट्रेड के अंदर, तो फिर क्या होगा, उस ट्रेड के अंदर लॉस बुक करना आपके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा। और अगर आपने गलती से लॉस नहीं बुक किया तो पूरा कैपिटल जो है वहां पर साफ हो जाता है, बहुत बड़ा लॉस आपको हो जाता है। तो इसीलिए scalping Trading से थोड़ा सा आपको बच के रहना है। और क्योंकि आप अगर रिस्क मैनेजमेंट अच्छे से फॉलो नहीं करते हो तो डेफिनेटली आप scalping जो है आपके लिए सबसे बड़ा स्कैम है। वो कभी भी मार्केट में आपको जो है बर्बाद कर सकता है, कभी भी आपका सारा पैसा लेके जा सकता है। तो अगर आप बिगिनर हो तो इन बातों का अच्छे से ध्यान रखो कि स्टार्टिंग में आपको scalping करने की जरूरत नहीं है। आपको जो है पहले चीज़ों को सिंपल तरीके से सीखना है, अच्छे से समझना है, जो जिसमें रिस्क कम होती है उन चीज़ों को ट्रेड करना है। डायरेक्टली आप ऑप्शंस में जाके डायरेक्टली scalping ही करोगे, वो भी इंट्राडे के दौरान, तो कभी भी आपको जो है बड़ा लॉस हो सकता है।
दूसरी चीज़ क्या है, scalping ना करने के एक और रीज़न मैं आपको बताता हूँ। अगर आप scalping करते हो तो देखो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आप लोगों के साथ क्या होने वाली है, आपकी साइकोलॉजी बिल्कुल ही ख़राब हो जाएगी। अगर आप थोड़े से टाइम से ट्रेड कर रहे हो, थोड़ा मार्केट में आपको नॉलेज है तो साइकोलॉजी के बारे में आपको चीज़ें पता होगी कि अगर आप scalping करने जाते हो तो आपके डिसीजन बहुत ज़्यादा आपको फास्ट लेने पड़ते हैं, फ्रीक्वेंट डिसीजन आपके होते हैं। तो वहाँ पर प्रॉब्लम क्या होती है कि आप अगर सही टाइम पे सही डिसीजन नहीं ले पा रहे हो खुद के लिए, चाहे वो स्टॉप लॉस बुक करना हो या फिर टारगेट पे प्रॉफिट को बुक करना हो, तो उससे क्या होगा कि आपको जो है बहुत ज़्यादा साइकोलॉजी इश्यू आएंगे और फिर क्या होगा, आपके जो डिसीजन लेने की क्षमता है वो बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो जाएगी, बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। एंड एक तीसरा सबसे बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से आपको जो है scalping नहीं करनी चाहिए, वो रीज़न है कि आप जो है फिर बड़े टारगेट्स को कभी भी होल्ड नहीं कर पाओगे ट्रेडिंग के अंदर। मान लीजिए कभी आप scalping नहीं कर रहे हो और एक बड़े टारगेट के लिए आप ट्रेडिंग करने जाओगे मार्केट में, फिर वहाँ पर आपको हमेशा ट्रेडिंग के अंदर एक डर बना रहेगा, या फिर जब भी आप बड़े प्रॉफिट्स लेने की कोशिश करोगे मार्केट में, वो बड़े प्रॉफिट आप नहीं ले पाओगे, क्योंकि आप कुछ टाइम से लगातार अगर scalping करते जा रहे हो तो आपने हमेशा अपना एक माइंडसेट बनाया हुआ है कि छोटा प्रॉफिट लेना है, हमेशा छोटा प्रॉफिट लेना है। तो इस माइंडसेट के साथ जब आप लॉन्ग टर्म में ट्रेड करोगे तो वो छोटा प्रॉफिट हमेशा आपको छोटा ही रह जाएगा और किसी दिन अगर आपने एक बड़ा लॉस कर लिया तो उसको रिकवर करना आपके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, आपका जो है कैपिटल ज़ीरो हो जाएगा। तो इसीलिए मैं आपको गाइड कर रहा हूं कि scalping को थोड़ा सा अवॉइड करो, क्योंकि यहाँ पर जो है मैक्सिमम ऑफ द टाइम जो है लोग लॉस करते हैं, क्योंकि वो छोटा-छोटा प्रॉफिट कमाते हैं और किसी एक गलती की वजह से, वो गलती कुछ भी हो सकती है मार्केट में, और एक गलती की वजह से वो अपना जो है मैक्सिमम पैसा लूज कर देते हैं, क्योंकि लोग क्वांटिटी ज़्यादा लेते हैं। बहुत बहुत टाइम क्या होगा कि आप जो है आप ट्रेड लेते ही आपका जो है बड़ा स्टॉप लॉस हो जाता है, क्योंकि मार्केट में बहुत बार जो है मोमेंटम बड़े-बड़े आते हैं तो गलती से आपके अगेंस्ट में एक बड़ा मोमेंटम आ जाता है, बहुत फास्ट मोमेंटम हो जाता है, तो उस टाइम पे आपको जो है बड़ा लॉस हो जाएगा। और इसमें आपके डिसीजन मेकिंग क्षमता बहुत ज़्यादा ख़राब होने वाली है, क्योंकि आप ज़्यादातर टाइम फिर डिसीजन आपके गलत हो जाने वाले हैं। तो अगर आपकी ट्रेडिंग के अंदर एक्यूरेसी नहीं है, अगर जिस scalping strategy आप यूज़ कर रहे हो उसके अंदर एक्यूरेसी अच्छी नहीं बैठ रही है, तो डेफिनेटली आपको जो है कभी भी बड़ा लॉस मार्केट में हो सकता है। और अगर आपके पास एक अच्छी स्किल नहीं है ट्रेडिंग करने की, आपका एक माइंडसेट अच्छा नहीं बना हुआ, एक साइकोलॉजी अच्छी नहीं है, तो आप जो है कभी भी scalping में सक्सेस नहीं हो सकते। मैक्सिमम ऑफ द टाइम जो है आप लॉस ही करने वाले हो। दोस्तों अगर आप कुछ लोग एक्सपीरियंस लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, जिन लोगों ने scalping करी है और मान लीजिए आप लोगों ने अगर लॉस भी किया है, तो कमेंट में करके दूसरों लोगों को गाइड ज़रूर करना है कि वास्तव में scalping कितनी रिस्की होती है। कभी भी मार्केट में आपके जो है अगेंस्ट में जाकर बड़ा लॉस आपको जो है मार्केट दे सकता है और वहाँ पर जो है लॉस होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि क्वांटिटी हैवी होती है तो कभी भी आपके अगेंस्ट में चीज़ें हो सकती है।
चलिए दोस्तों, I hope कि कुछ चीज़ें आपको समझ में आई होगी। चलिए अब हम समझ लेते हैं कि किन लोगों को scalping Trading करनी चाहिए या फिर कब आप scalping Trading को स्टार्ट कर सकते हो, उसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। जब तक आप ये मान के चलिए कि आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन जाते हो, उससे पहले आपको scalping Trading नहीं करनी चाहिए। क्योंकि अगर आप मान के चलिए एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन चुके हो तो मैं ये मान के चलता हूँ कि आपको आपकी जो साइकोलॉजी है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी। आप जो है एक लॉस लेने की क्षमता है आपके अंदर, एक रिस्क मैनेजमेंट ऑलरेडी आप फॉलो कर रहे होंगे, तो डेफिनेटली उसके बाद अगर आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन चुके हो तो उसके बाद आप scalping को ट्रेड कर सकते हो या फिर scalping करना स्टार्ट कर सकते हो। उससे पहले scalping करना आप लोगों के लिए स्कैम है, क्योंकि कभी भी scalping जो है आपका जो है कैपिटल जीरो कर सकती है, कभी भी आपको मार्केट में बड़ा लॉस हो सकता है। दूसरी चीज़ दोस्तों क्या है कि अगर आप scalping Trading करना चाहते हो तो एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी को फॉलो कीजिएगा, क्योंकि अगर आप जब भी scalping Trading करोगे तो मैं एक चीज़ गारंटी के साथ बता सकता हूं कि ओवर ट्रेडिंग होने ही वाली है। आप कुछ भी कर लो, कितना भी कंट्रोल करने की अपने आप को कोशिश करोगे, स्पेशली जो लोग बिगिनर है, हमको पता है कि आप लोग ओवर ट्रेडिंग करोगे ही करोगे, इसके पीछे आप कितना भी कोशिश कर लो पर खुद को कंट्रोल नहीं कर पाओगे, क्योंकि जब भी आप ट्रेड करोगे आपको थोड़ा लॉस या प्रॉफिट होगा, फिर उसको लॉस हो गया तो रिकवर के चक्कर में फिर से ट्रेड करोगे, फिर थोड़ा प्रॉफिट आएगा, फिर आपको अपॉर्चुनिटी दिखेगी, फिर आप ट्रेड करोगे। इस तरीके से दिन भर आपकी ओवर ट्रेडिंग हमेशा चलती रहेगी। तो अगर आप ओवर ट्रेडिंग के, अगर आप कंटिन्यूसली ओवर ट्रेडिंग करते हो, इसकी वजह से लॉस कर रहे हो, तो गलती से भी scalping मत करना। लेकिन अगर आप बेसिकली अगर आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर हो, आपने एक लंबा समय मार्केट में गुजारा है और आप अपने आप को अपने आप पर कंट्रोल रख सकते हो, अपनी ओवर ट्रेडिंग पे कंट्रोल रख सकते हो, तब जाके आप scalping Trading कर सकते हो। जहां पर आपको ये फिक्स रखना है कि मुझे दिन के इतने ही ट्रेड करने हैं या दिन का मुझे मैक्सिमम लॉस इतना ही लेना है, इससे ज़्यादा लॉस नहीं लेना है, तब जाके आप scalping Trading करोगे तो शायद सक्सेस हो जाओ। बाकी अगर डायरेक्टली आप जाके scalping Trading करोगे, मैं गारंटी के साथ लिख के दे सकता हूं कि आप में आप में से 90% लोग फेल होने वाले हैं scalping के अंदर, क्योंकि scalping इतनी आसान नहीं होती है। यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा शार्प माइंड चाहिए होगा, बहुत ज़्यादा आपके अंदर स्किल होनी चाहिए और ऑलरेडी आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर हो, अच्छी तरीके से मार्केट में चीज़ों को रिस्क मैनेजमेंट को अच्छे से फॉलो कर रहे हो, तब जाके आप scalping के अंदर कहीं ना कहीं सक्सेस हो सकते हो। I hope कि इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। एंड जो लोग scalping के अंदर बड़ा लॉस किए हैं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना ताकि दूसरे लोगों को वो चीज़ पता चले और बाकी जो लोग लॉस करने वाले हैं एटलीस्ट वो लोग लॉस ना करें। एंड जो लोग बिगिनर इस वीडियो को देख रहे हो तो डेफिनेटली अभी आपको scalping के चक्कर में नहीं पड़ना है, वरना आप जो है अपना कैपिटल कभी भी जीरो कर सकते हो। फिर आके इस वीडियो पर कमेंट करोगे कि हाँ सर आपने सही बात कही थी। एंड जो लोग ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, अच्छे से चीज़ों को समझना चाहते हैं, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बाकी आप लोग किस Topic पर वीडियो चाहते हो कमेंट करके बताओ कि नेक्स्ट वीडियो इस Topic पे बनाया जाए, तो मैं डेफिनेटली आप लोगों के लिए मैं वीडियोस बनाने वाला हूँ। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay bye.